अगर आपको भी अपने HP के laptop में, ये मेरा HP का laptop है और यहाँ पे आप एरर देखिए, बूटेबल device not found, और ये हार्ड डिस्क का एरर कोड भी दिखा रहा है। अगर आपको भी ये इशू आ रहा है तो हम इसको फिक्स करते हैं। तो उसके लिए आपने क्या करना है, अपने HP के laptop को पहले शट डाउन कर देना है। शट डाउन हो गया, इसके बाद आप इसको ओपन करेंगे और इसका बायोस सेटिंग्स को ओपन करेंगे। तो HP laptop में अगर आपको बायोस सेटिंग ओपन करना है तो पहला तो आप स्केप की से ओपन कर सकते हैं और दूसरा ये जो एफ टेन की है इससे भी बायोस ओपन होता है कुछ HP के लैपटॉप्स के अंदर। तो हम स्टार्ट करते हैं। जैसे ही आपने पावर बटन दबाया उसके बाद कंटिन्यूसली आपने इस बटन को दबाना स्टार्ट कर देना है बायोस मेन्यू ओपन करने के लिए। कंटिन्यूसली प्रेस करेंगे। इस तरह का अगर विंडो खुल के आता है तो आपने एग्जिट वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेना है, एंटर प्रेस कर देना है। उसके बाद येस को सेलेक्ट करके एंटर प्रेस कर देना है। इस तरह का विंडो खुलेगा। उसके बाद आपने ये जो बायोस सेटअप है इसको सेलेक्ट करना है। ड्रॉप डाउन वाला की बटन प्रेस करेंगे, ये वाला जो ड्रॉप डाउन वाला की होता है इसको प्रेस करके आपने बायोस सेटअप को सेलेक्ट करके एंटर प्रेस कर देना है। ये आपका बायोस ओपन हो जाएगा। अब आपने जाना है एडवांस वाले टैब पे, तो आप माउस का यूज़ करके एडवांस वाले ऑप्शन पे क्लिक करो। उसके बाद आपने क्लिक करना है बूट ऑप्शंस पे और यहाँ पे आपने इसको स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे आपको एक लेगेसी का ऑप्शन मिलेगा। मैं इसको स्क्रॉल डाउन करता हूँ और यहाँ पे आप देख सकते हैं लेगेसी बूट ऑर्डर, आपने इसको सेलेक्ट कर लेना है। अगर ये ऑप्शन सेलेक्ट नहीं है इसको आप सेलेक्ट कर लो और यहाँ पे आप देखोगे तो ये मेरी हार्ड डिस्क भी शो कर रहा है, S S D two fifty six G B की हार्ड डिस्क है मेरी। तो इसको टिक करने के बाद लेगेसी बूट ऑर्डर को सेलेक्ट करने के बाद आपने नीचे यहाँ पे सेव का ऑप्शन आएगा, आपने सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपने जो मेन मेन्यू है इस पे जाना है और यहाँ पे आपको लास्ट में ऑप्शन मिलेगा सेव चेंजेस एंड एग्जिट, इस पे आपने माउस से क्लिक कर देना है और इसको सेव कर देना है। यस पे क्लिक करेंगे और उसके बाद आपका जो laptop है एक बार रीस्टार्ट होगा अपने आप। तो आपने सिर्फ HP के laptop में या फिर कोई सा भी आप laptop यूज़ कर रहे हो, डेल या HP का, उसका बायोस ओपन करना है और लेगेसी मोड सेलेक्ट कर लेना है उसके बायोस के अंदर। आप थोड़ा वेट करेंगे तो अभी हमारा सिस्टम जो है वो बूट होगा और आप देख सकते हैं ये बूट होना स्टार्ट हो गया विंडोज़ का और जो एरर है वो पूरी तरह सॉल्व हो गया है।